नमस्कार स्टूडेंट, आज के जो मैं वीडियो में लेकर के आया हूँ वो IC के आगे का पार्ट है कि IC को हम लोग पहचानने का तरीका जो है वो हम आपको स्टेप बाय स्टेप आपको सिखा रहे हैं। इससे पहले की वीडियो में जैसे मैंने सीपीयू IC है, एमएमसी IC है, पावर IC है, इस तरीके से IC के बारे में मैंने आपको सिखाया था। आज का जो टॉपिक है वो अपना आगे का टॉपिक है। मैं आपको आगे के IC के बारे में आज आपको बताऊंगा। आज फिर मैं आपको IC के बारे में समझाऊंगा कि IC को पहचानने का तरीका क्या होता है। तो दोस्तों मेरा नाम राघवेंद्र और मैं E-Tech Institute कानपुर से बात कर रहा हूं, जहां पर आपको मोबाइल फ़ोन है, laptop है, इस तरीके से टेक्निकली repairing का कोर्स आपको सिखाए जाते हैं। यहां पर आपको बेसिक लेवल से लेकर के Advance लेवल तक की कंप्लीट ट्रेनिंग आपको सिखाई जाती है। थ्योरेटिकल प्रैक्टिकल दोनों लेवल से आपको ट्रेनिंग दी जाती है। ए से लेकर जेड तक सभी मोबाइल फ़ोन को रिपेयर करने का तरीका आप स्टेप बाय स्टेप आप सीखते हैं। तो चलिए हम लोग चलते हैं। सबसे पहली बात, आज जो हम लोग जो समझने वाले हैं वो हमारे मोबाइल फ़ोन के अंदर लगी होती है चार्जिंग IC. आज का जो हमारा टॉपिक है हम लोग चार्जिंग IC के बारे में समझने वाले हैं। चार्जिंग IC फ़ोन में बैटरी को चार्ज करती है। चार्जिंग IC का काम होता है मोबाइल फ़ोन में बैटरी को चार्ज करना। क्या काम करना? बैटरी को चार्ज करना। जितने भी मोबाइल फ़ोन होते हैं सारे मोबाइल फ़ोन के अंदर चार्जिंग IC लगी होती है। चार्जिंग IC का काम होता है मोबाइल फ़ोन को बैटरी को चार्ज करना। बैटरी को चार्ज कैसे करते हैं, इसकी पहचान के लिए चार्जिंग IC फ़ोन में बैटरी को चार्ज करने का काम करती है। इसकी पहचान के लिए इसके पास में एलवीआर लगा होता है। चार्जिंग IC फ़ोन में बैटरी को चार्ज करने का काम करती है। इसकी पहचान के लिए इसके पास में एलवीआर लगा होता है। एलवीआर का मतलब होता है ऐसा रजिस्टर जिसमें आर टू टू लिखा हो, उसे हम लोग एलवीआर बोलते हैं। तो चार्जिंग IC फ़ोन में बैटरी को चार्ज करने का काम करती है। इसकी पहचान के लिए इसके पास में एलवीआर लगा होता है। और ANDROID फ़ोन में इसके पास में मोटी सी कॉइल लगी होती है।
और एंड्रॉयड फ़ोन में इसके पास में मोटी सी कॉइल लगी होती है। मतलब चार्जिंग IC फ़ोन में बैटरी को चार्ज करने का काम करती है। इसकी पहचान के लिए इसके पास में एलवीआर लगा होता है और एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन में मोटी सी कॉइल लगी होती है। कैसी लगी होती है? मोटी सी जो कॉइल होती है वो हमारे एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन में लगी होती है। चार्जिंग IC को पीएमआई या बीक्यू या चार्ज IC नाम से बुलाते हैं। मतलब जो चार्जिंग IC होती है उस चार्जिंग IC को हम लोग पीएमआई IC भी कहते हैं, बीक्यू IC भी कहते हैं और चार्ज IC नाम से भी काम करती है। तो हमारे पास जितने भी एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन आते हैं, एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन में देखिए चार्जिंग IC का काम करने का तरीका क्या होता है, मैं आपको थोड़ा सा प्रिंसिपल समझाता हूँ। जितने भी एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन आते हैं, सारे एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन में क्या होता है, जैसे मान लिया आपकी पहली IC आती है जिसको हम लोग बोलते हैं B Q I C. B Q I C जो होती है इसको काम करने के लिए सबसे पहले यहाँ से पाँच वोल्ट करंट आता है। जब पाँच वोल्ट करंट आ जाएगा तब आपकी बी क्यू आई सी क्या हो जाएगी, ऑन हो जाएगी। जब B Q I C on हो जाएगी तो B Q I C on होने के बाद ये क्या काम करेगी, अपने पास से आउटपुट निकालेगी। ये अपने पास से जो आउटपुट निकालती है चार वोल्ट आउटपुट निकालती है। इसका काम क्या होता है, आउटपुट निकालना। अच्छा, ये जो आउटपुट निकालती है इस लाइन को हम लोग बोलते हैं वी बैट लाइन। उसके बाद ये जो इनपुट वाली लाइन होती है इसको हम लोग बोलते हैं वी सी एच लाइन या वी बस लाइन से भी इसको डिनोट करते हैं। उसके बाद ये IC क्या काम करती है, एक और लाइन निकालती है जिसको हम लोग वी पी एच लाइन बोलते हैं। ये 3.7 वोल्टेज होता है। ये 3.7 वोल्टेज आगे जा करके तुम्हारे पावर IC को एक्टिव करता है, तब हमारी पावर IC ऑन होती है। तो जितने भी एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन आते हैं जिसमें के अंदर आपकी ये बी क्यू आई सी लगी होती है, इसका काम करने का प्रिंसिपल क्या होता है कि इसके अंदर तीन सर्किट होते हैं। एक तो पहला सर्किट होता है चार्जिंग का, दूसरा सर्किट होता है वी बैट का, तीसरा सर्किट होता है वी पी एच का। उसके बाद यदि यही IC तुम्हारी पी एम आई के रूप में कन्वर्ट हो जाती है तो इसका वर्किंग क्या रह जाता है, सेम ऐसे इसमें भी सबसे पहले काम करने के लिए पाँच वोल्ट करंट आएगा। जब पाँच वोल्ट करंट आ जाएगा तो पाँच वोल्ट करंट आने के बाद क्या होगा, इसमें आउटपुट होगा।
चार वोल्ट इसमें आउटपुट होगा। चार वोल्ट आउटपुट होने के बाद फिर इसके पास से एक वीपीएच लाइन निकलेगी, जिससे आपकी पावर IC चालू होगी। उसके बाद फिर यहीं से एक बूस्ट कॉइल लगी होती है, बूस्ट कॉइल के द्वारा फिर सप्लाई रिटर्न जाती है, फिर यहाँ से सप्लाई निकलती है चौदह से चौबीस वोल्ट। ये सप्लाई तुम्हारी लाइट की सप्लाई होती है। तो इस मोबाइल फ़ोन में अगर देखा जाए, जिस मोबाइल फ़ोन के अंदर तुम्हारी जो पीएमआई IC पाई जाती है, इस पीएमआई IC में क्या रहता है कि सबसे पहला जो सेक्शन होता है तुम्हारा, वो तुम्हारा चार्जिंग का होता है। उसके बाद आउटपुट जो होता है इसका वी बैट होता है। उसके बाद तीसरा सर्किट तुम्हारा वीपीएच होता है। उसके बाद चौथा सर्किट क्या हो जाता है, लाइट हो जाता है। अगर आप बात करेंगे कि जो तुम्हारे बी क्यू आई सी होती है, इस बी क्यू आई सी के अंदर वी सी एच का लाइन होता है, वी बैट का लाइन होता है, वी पी एच का लाइन होता है। लेकिन जो तुम्हारा P M I I C होती है, इसके अंदर वी सी एच होता है, वी बैट होता है और वी पी एच होता है, और आपकी लाइट का भी सेक्शन इसके अंदर इंक्लूड होता है। तो ये थोड़ा सा सर्किट हमारा क्या होता है, इस मोबाइल फ़ोन में इसमें बढ़ जाता है। और बाकी जितने भी कीपैड मोबाइल फ़ोन आते हैं, तो कीपैड मोबाइल फ़ोन में क्या रहता है कि सीधे से इनपुट होता है और क्या होता है, आउटपुट होता है। रेगुलेटर के रूप में IC काम करती है और उसकी सीपीयू IC उसको इनेबल डिसेबल कंट्रोलिंग का काम करती है। तो अब हम लोग बोर्ड में इसको पहचानेंगे कि हमारे पास जो बोर्ड है उस बोर्ड के अंदर हम लोग चार्जिंग IC या पीएमआई IC को बोर्ड में, मदरबोर्ड के अंदर कैसे पहचानेंगे, उसको पहचानने का तरीका क्या होता है। अब हम आपको बताते हैं कि हमारे पास जो चार्जिंग IC होती है उस चार्जिंग IC को पहचानने का तरीका क्या होता है। जैसे आप देखेंगे ये एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन है, ये हमारे पास एमआई का मोबाइल फ़ोन है। अगर आप देखेंगे ये इसके अंदर तुम्हारा जो IC लगी है, इस IC को हम लोग बी क्यू आई सी नाम से बोलते हैं। इसे क्या बोलते हैं, बी क्यू। आप कहते हो सर जी क्यों बी क्यू? देखो इसके अंदर ये कॉइल लगी हुई है और ये पिन वाली IC है, लेग वाली IC है। ये तुम्हारा मोबाइल फ़ोन में चार्जिंग सेक्शन है। अगर ये IC ख़राब हो जाएगी तो आपके मोबाइल फ़ोन में चार्जिंग से संबंधित प्रॉब्लम आएगी, ये IC ख़राब हो जाएगी तो। उसके बाद मैं आपको दूसरा मोबाइल फ़ोन दिखाता दिखाता हूँ। ये मोबाइल फ़ोन है, इसके अंदर भी आपकी IC लगी हुई है। इसमें जब आप देखेंगे चार्जिंग IC लगी हुई है।
ये पिन वाली IC है, इसके पास में मोटी सी बूस्ट कॉइल लगी हुई है, एलवीआर लगा हुआ है। तो इन सब चीज़ों से हम लोग पहचान जाते हैं कि ये हमारे मोबाइल फ़ोन में जो IC है ये चार्जिंग IC है। कौन सी IC है? चार्जिंग IC है। तो आज दोस्तों मैंने आपको चार्जिंग IC के बारे में बताया है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के अंदर जो चार्जिंग IC आती है उसको चार्जिंग IC के बारे में हम लोग कैसे पहचानते हैं। चार्जिंग IC हमारे मोबाइल फ़ोन में इसका बहुत अहम रोल होता है। इसके ख़राब होने से हमारे मोबाइल फ़ोन डेड हो जाते हैं। जितने भी एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन आते हैं, अगर एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन में चलते चलते बंद होते हैं, बैटरी स्टोर है या चार्जिंग पे उल्टा सीधा लगा दिया तो मोबाइल फ़ोन शॉर्ट मार गया, तो सबसे ज़्यादा जो ख़राब होने का कारण है, सबसे ज़्यादा ख़राब होने में जो सबसे ज़्यादा समस्या आती है वो तो हमारी चार्जिंग IC ख़राब हो जाती है। अगर चार्जिंग IC ख़राब हो जाती है तो हमारा मोबाइल फ़ोन चार्जिंग तो रुकता ही रुकता है, लेकिन उसके साथ साथ हैंडसेट डेड भी हो जाता है। डेड होने का सबसे बड़ा रीजन क्या रहता है कि जब चार्जिंग IC को वोल्टेज नहीं मिलेंगे, शॉर्ट मार जाएगी तो वीपीएच लाइन आउटपुट नहीं होगी। जब वीपीएच लाइन आउटपुट नहीं होगी तो आपको पावर IC नहीं चालू होगी। जब पावर IC नहीं चालू होगी तो पूरा हैंडसेट नहीं चालू होगा। तो इस तरीके से हमारे मोबाइल फ़ोन में charging IC, BQ IC, PMI IC, इस तरीके से सारी आईसीयों का आपस में रोल होता है। तो आज की वीडियो में मैंने आपको बताया कि हमारे मोबाइल फ़ोन के अंदर चार्जिंग IC को पहचानने का तरीका क्या होता है या चार्जिंग IC को किस तरीके से मोबाइल फ़ोन में पहचाना जाता है। तो आपकी वीडियो आपको कैसी लगी और वीडियो आपके बारे में क्या सारी चीज़ें समझ में आया, कोई चीज़ कमेंट है तो आप वीडियो के एंड में कमेंट कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं कि सर आपने जो मुझे IC के बारे में बताया है वो मुझे समझ में आया कि नहीं आया, क्या दिमाग के अंदर डाउट्स हैं। जो ऐसे लोग हैं जो लोग मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग में, ये वीडियो मैं उन बच्चों के लिए देता हूं जो आज मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग की दुकान चला रहे हैं या मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का काम कर रहे हैं, लेकिन उनको परेशानी ये आती है कि वो अच्छी तरीके से काम नहीं कर पाते। अब अच्छी तरीके से काम ना कर पाने का सबसे बड़ा रीज़न क्या होता है कि वो लोगों ने अच्छी एक ट्रेनिंग नहीं ली है, कहीं से सीखा नहीं है, बस अपने मन से काम कर रहे हैं, यूट्यूब में देखकर काम कर रहे हैं। अब उनको परेशानी आती है कि उनको सही तरीके से फॉल्ट को डायग्नोस नहीं कर पाते। अगर आप लोग भी अगर इन सब चीज़ों को लेकर के अगर आप मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग की कंप्लीट ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो ट्रेनिंग सेंटर को ज्वाइन कर सकते हैं और यहाँ पर आपको बेसिक लेवल से लेकर के एडवांस लेवल तक की कंप्लीट ट्रेनिंग आपको दी जाती है। पूरा जिसमें हार्डवेयर है, पूरा सॉफ्टवेयर है, सिमेटिक है, एमएमसी लेवल से लेकर एडवांस लेवल तक की कंप्लीट ट्रेनिंग आपको मिलती है। तो आज की वीडियो में इतना ही, और कोई प्रॉब्लम कोई दिक्कत आए तो आप हमसे कॉल करके पूछ सकते हैं, स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं और किसी भी तरीके कोई समस्या है या कोई प्रॉब्लम है तो भी आप हेल्प ले सकते हैं। और अगर आप मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग की कंप्लीट ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो ट्रेनिंग सेंटर को ज्वाइन कर सकते हैं। सारे नए बैचेस अभी चालू हुए हैं, आप आसानी से अपने कोर्स और अपने बैच को सिलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर सीखने में मात्र 45 दिन का समय लगता है, 45 डेज़ के अंदर आप पूरा कंप्लीट ट्रेंड हो जाते हैं। फुल डे का ट्रेनिंग चलता है, पूरा 8 बजे से लेकर शाम को 6 बजे तक क्लास कराया जाता है, पूरा दिन आपको सिखाया जाता है ताकि आप अच्छी तरीके से प्रैक्टिकली वे में सीख करके खड़े हो सकें और अच्छे तरीके से काम कर सकें। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो में बने रहने के लिए थैंक यू दोस्तों।
Yeah.